नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है target with Goswami YouTube channel में। मैं सुनील गोस्वामी, आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे, कुशल मंगल होंगे। आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए मैं एक बहुत ही बेहतरीन सीरीज लेके आया हूं, संजीवनी सीरीज। इस सीरीज़ के अंदर हम जीके जीएस के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन करेंगे बिल्कुल डिटेल के साथ। तो ये सीरीज़ आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगी, तो इसको जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। ये सारे के सारे पीडीएफ फाइल आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो चलिए शुरू करते हैं। खुद को यूं खोकर जिंदगी को मायूस न कर, खुद को यूं खोकर जिंदगी को मायूस न कर, मंजिलें चारों तरफ हैं, रास्ते की तलाश कर। तो आप अपने टारगेट के लिए, अपनी मंजिल के लिए सही रास्ते को चुनेंगे तो मंजिल आपको अवश्य ही मिलेगी। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। पहला हमारा क्वेश्चन है कि प्लासी की लड़ाई जो सत्रह सौ सत्तावन में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया? आप सब जानते हैं कि जो प्लासी की लड़ाई है वो सत्रह सौ सत्तावन में जो है अंग्रेज़ों के और सिराजुद्दौला जो बंगाल के नवाब थे उनके बीच में हुई थी। क्लियर है? तो यहाँ पर पूछा आपसे अंग्रेजी सेना है जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया था? तो ये किया था रॉबर्ट क्लाइव ने। क्लियर है? यहाँ तक आपको सारी बातें समझ आ गई होगी। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं रॉबर्ट क्लाइव ने जो प्लासी का युद्ध जीत के लिए अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किया। यहाँ समझ आ गया किस किस के बीच हुआ? बंगाल के नवाब और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में। कब? तो आपको ये तारीख याद रखनी है, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को ये युद्ध हुआ था, निर्णायक युद्ध, जिसमें कौन जीता था? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जीती थी, रॉबर्ट क्लाइव जीता था। तो अब इसके कुछ मुख्य बिंदु, मुख्य पॉइंट हम देख लेते हैं। सबसे पहले मैं बता दूं कि ये जो युद्ध है ये हुआ था भागीरथी नदी के किनारे, ठीक है, भागीरथी नदी के किनारे ये युद्ध लड़ा गया था। और यहाँ पर जो रॉबर्ट क्लाइव था इसने बड़ी चतुराई से पहले ही मतलब क्या किया, सिराजुद्दौला के जो तीन सेना नायक थे, तीन सेना नायक जिसमें मीर जाफर था, इसके साथ साथ इसका जो एक बहुत ही धनवान व्यक्ति था इसके पास जगत सेठ, उसको और जो दरबारी था, इन तीनों को अपनी तरफ कर लिया और इसको हरा दिया। अब जो मीर जाफर हम बात कर रहे हैं, जो आगे चल के नवाब बनाया गया, मीर जाफर को बंगाल का नवाब बनाया गया, इसका जो पुत्र था जिसका नाम था मीरन, क्या नाम था? मीरन ने जो है किसकी हत्या कर दी? जो है सिराजुद्दौला की। किसकी हत्या की? जो बंगाल के नवाब था, मतलब युद्ध के पश्चात सिराजुद्दौला की जो है सिराजुद्दौला की हत्या कर दी गई। याद रखना आपको, इसकी हत्या किसने की? मीरन ने की, जो कौन था? मीर जाफर का पुत्र था, ठीक है। और एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है कि उस समय मुगल सम्राट कौन था? जब ये युद्ध हुआ तो उस समय मुगल सम्राट कौन था, ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है, मुगल सम्राट। तो याद रखना है मुगल सम्राट उस टाइम था आलमगीर, आलमगीर, आलमगीर द्वितीय, ठीक है, आलमगीर द्वितीय था जिस टाइम ये सत्रह सौ सत्तावन में ये युद्ध हुआ था। तो ये एक निर्णायक युद्ध था। ब्रिटिश, ब्रिटिशों का जो है प्रभाव इस युद्ध के बाद बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। तो ये क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सत्य शोधक समाज के संस्थापक कौन थे? देखिए सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की? तो ये की थी ज्योतिराव फुले ने। किसने की थी? ज्योतिराव फुले। याद रखना है आपको, सत्य शोधक समाज की स्थापना ज्योतिराव फुले ने की। क्लियर है? तो कब की थी? तो ये 24 सितंबर 1873 को महाराष्ट्र के पुणे में ज्योतिराव फुले ने द्वारा स्थापित किया गया एक सामाजिक सुधार समाज था, जिसको क्या नाम दिया गया? सत्य शोधक समाज। याद रखना है, सत्य शोधक समाज। ज्योतिराव जो ज्योतिबा फुले थे, इनका जो हम बात करें जन्म है वो 1827 में हुआ था, ठीक है, याद रखना है आपको। और 1890 में जो है इनकी मृत्यु हुई थी। कब हुई थी? 1890 में दुनिया को इन्होंने अलविदा कहा। इसने शिक्षा मिशन की जांच की और विशेष रूप से महिलाओं, शूद्रों और दलितों पर महाराष्ट्र में ध्यान केंद्रित समूह के लिए सामाजिक अधिकारों और राजनीतिक पहुंच में वृद्धि की। इनकी जो पत्नी थी सावित्रीबाई फुले, नाम सुना होगा अपना, आपने इसका नाम सुना होगा। ज्योतिराव की जो पत्नी थी सावित्रीबाई, उसने समाज में महिला वर्ग की जो इनको प्रमुख बना रखा था महिलाओं के लिए। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि भारत की, भारत की पहली महिला, भारत की पहली महिला शिक्षिका का नाम आता है, शिक्षक का नाम आता है, तो किसका नाम आता है? सावित्रीबाई फुले का। याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सावित्रीबाई का नाम आता है, नोट कर लेना, ठीक है। तो कब हुई स्थापना? 24 सितंबर 1873 को। किसने की? ज्योतिराव फुले ने की। क्लियर है यहाँ तक? और भारत की पहली महिला शिक्षिका पूछ लें, पूछ लें तो सावित्रीबाई फुले। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। नेक्स्ट हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत में पहली आर्थिक जनगणना कब हुई थी? भारत में पहली आर्थिक जनगणना कब हुई थी? तो आर्थिक जनगणना हुई थी 1977 में, 1977 में, ठीक है, पहली बार। 1976 में भारत सरकार ने आर्थिक जनगणना और सर्वेक्षण नामक एक योजना शुरू की। 1977 में केंद्रीय सांख्यिकी संगठन ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में अर्थशास्त्र और सांख्यिकी निदेशालय के सहयोग से पहली आर्थिक जनगणना की। तो ये कब हुई? पहली आर्थिक जनगणना 1977 में, ठीक है। अब तक कितनी हो चुकी हैं? तो 2019-20 में जो है सातवीं हुई थी। कौन सी हुई थी? देखिए 77 में पहली, फिर उसके बाद 80 में, फिर 90 में, फिर 98 में, फिर 2005, फिर 2013, फिर 2019। तो इसका टाइम आगे बढ़ा दिया था 2020, ठीक है, याद रखना आपको। तो ये जो है 77, में पहली हुई है और सातवीं 2019-20 में, याद रखना है। क्लियर है यहाँ तक आप सबको? चलिए नेक्स्ट हम चलते हैं। नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कथक नृत्य के प्रतिपादक बिरजू महाराज किस घराने से संबंधित थे? तो बिरजू महाराज का जो है वो किस घराने से थे आपको याद रखना है। तो इनका घराना था लखनऊ। कौन सा घराना था? लखनऊ घराने के थे बिरजू महाराज, ठीक है, जिनका जन्म 1938 में हुआ था और 2022 में इनकी मृत्यु हुई थी। पंडित बिरजू महाराज एक भारतीय नृत्यज्ञ, संगीतकार, गायक और लखनऊ के कालका बिंदादीन घराने के प्रतिपादक थे। वह कथक नृतकों के महाराज परिवार के वंशज थे, जिसमें उनके दो चाचा शंभू महाराज और लच्छू महाराज। इनके जो पिता और गुरु भी थे इनके, उनका नाम था अच्छन महाराज, ठीक है, याद रखना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी बन जाता है कि बिरजू महाराज को 1986 में भारत के दूसरे सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कथक नृत्य जो थे बिरजू महाराज, इनको पद्म विभूषण से कब सम्मानित किया गया? तो 1986 में, याद रखना है आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, जनगणना 2011 के अनुसार भारत में महिला साक्षरता में सर्वाधिक पिछड़ा राज्य कौन सा है? देखिए महिला साक्षरता के अंदर हम बात करें, सर्वाधिक पिछड़े की बात आती है तो किसकी बात आती है भाई? बिहार की आती है। किसकी आती है? बिहार। वैसे हम बात करें तो साक्षरता में केरल राज्य पहले नंबर पर आता है और लास्ट में कौन सा आता है? बिहार आता है, ठीक है, समझ आ गया। चलिए 2011 की जनगणना के अनुसार केरल में कुल साक्षरता दर, केरल में कुल साक्षरता मतलब केरल की हम बात करें तो 94% लोग यहाँ पर पढ़े लिखे हैं, ठीक है, साक्षरता की केरल की बात करें। और यदि हम बिहार की बात करें साक्षरता में तो ये आता है 61.8%, टोटल बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। और केंद्र शासित प्रदेश में सबसे ज़्यादा साक्षर है लक्षद्वीप और सबसे कम दादरा नगर हवेली। लक्षद्वीप का जो नाइनटीन वन पॉइंट एट परसेंट आता है और दादरा नगर हवेली सबसे कम 76.2% आता है। अब देखो यहाँ पे, अब यहाँ पे क्या है, बिहार की बात हो रही है, बिहार में महिला पूछा गया है तो महिला साक्षरता बिहार की हम बात करें तो कितना प्रतिशत है, तो आपको नोट करना है इक्यावन पॉइंट पाँच जीरो प्रतिशत। मतलब सबसे कम जो महिलाएं हैं वो कहाँ की पढ़ी लिखी हैं, बिहार की पढ़ी लिखी हैं, ठीक है।
चलिए आगे बात करते हैं हम। यहाँ देख लिया महिला साक्षरता दर सबसे कम, सब, जबकि लक्षद्वीप में पुरुष साक्षरता दर सबसे ज़्यादा है, ठीक है। ओवरऑल साक्षर लोग कहाँ हैं? केरल में है, लेकिन पुरुष कहाँ के ज़्यादा पढ़े लिखे हैं? लक्षद्वीप के। महिलाएं कहाँ की ज़्यादा पढ़ी लिखी हैं? केरल की। आंध्र प्रदेश में समग्र जो साक्षरता दर सबसे कम है, राजस्थान में पुरुष साक्षरता दर सबसे कम है और बिहार में महिला साक्षरता दर सबसे कम है। तो केरल में सबसे अधिक होगी महिलाओं की, याद रखना आपको। राजस्थान में भी कम है। बिहार के बाद हम बात करें तो राजस्थान में भी महिला साक्षरता 52.14% है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्लियर है, यहाँ तक समझ आ गया होगा। चलिए और आपसे पूछ ले भारत की साक्षरता दर 2011 के अनुसार हम बात करें, भारत की जो साक्षरता दर है वो क्या है? तो ये है 74.04%, ये है भारत की। क्लियर है भाई? चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वंदे मातरम पहली बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में गाया गया था? वंदे मातरम जिसके रचनाकार आप सब जानते हैं बंकिम चंद्र चटर्जी थे या बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय भी आप बोल सकते हैं। तो पहली बार राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में गाया था? तो ये गाया था अठारह सौ छियानवे में। कब गाया था ये पूछा गया है। कांग्रेस के किस अधिवेशन में? अठारह सौ छियानवे में जो अधिवेशन हुआ था, कौन सा अधिवेशन था वो? तो वो था अठारह सौ छियानवे में अधिवेशन, कलकत्ता अधिवेशन अठारह सौ छियानवे में, और इसकी अध्यक्षता की थी एम रहीमतुल्ला सयानी ने। ये भी आप साथ साथ नोट कर लेना। अठारह सौ छियानवे में। इससे पहले इसको एक नारे के रूप में यूज किया था। देखिए बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने अठारह सौ बयासी में इसको एक नारे के रूप में यूज किया। अठारह सौ छियानवे में कांग्रेस के अधिवेशन में इसको गाया गया, ठीक है। कांग्रेस अधिवेशन जो कलकत्ता में हुआ था उसमें गाया गया। अब बता दूं जो वंदे मातरम है इसको गाने का जो टाइम है वो एक मिनट नौ सेकंड है। कितना है? एक मिनट नौ सेकंड। क्लियर है? वंदे मातरम जो है इसको गाने का टाइम एक मिनट नौ सेकंड है। ये कहाँ से लिया गया है, किस बुक से लिया गया है? तो ये आनंद मठ से लिया गया है। रचनाकार कौन है? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय या बंकिम चंद्र चटर्जी भी आप बोल सकते हो, ठीक है। चलिए, मानव की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? देखिए मानव की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि की बात करें तो ये है थायराइड ग्रंथि। कौन सी ग्रंथि है भाई? थायराइड ग्रंथि है।
क्लियर है? चलिए देखिए, ये सबसे बड़ी अंतस्रावी ग्रंथि है जो तितली के आकार की होती है, ठीक है। ये आप देख रहे हैं फोटो में, ठीक है, थायराइड है, ये थायराइड ग्रंथि है। ये थायरोक्सिन हार्मोन का उत्पादन करती है जो शरीर में चयापचय दर को कंट्रोल करता है। ये बच्चों में हड्डियों के डेवलपमेंट विकास में, मस्तिष्क के ब्रेन के विकास में और तंत्रिका तंत्र के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो ये कौन सा हो गया? थायराइड होगा। इसके साथ साथ आपसे और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या पूछे जा सकते हैं, ये सबसे बड़ी ग्रंथि पूछ लेंगे। क्या पूछ लेंगे भाई? चलिए बताइए, सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? तो आप सब जानते हैं कि सबसे बड़ी ग्रंथि का जब नाम आता है तो किसका आता है? हमारा लीवर, या फिर आप यकृत बोल सकते हो, लीवर हो गया। या पूछ ले कि सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है हमारे बॉडी के अंदर, सबसे बड़े अंग की बात आ जाती है तो आप सबको बड़ा, सबसे बड़े अंग की हम बात करते हैं तो हमारी जो त्वचा है उसके बारे में। या फिर मनुष्य की एकमात्र जो मिश्रित ग्रंथि है तो वो कौन सी होती है? मिश्रित ग्रंथि आपसे पूछ लें, ठीक है भाई, मिश्रित ग्रंथि सबसे बड़ी तो आप बता देंगे कौन सी है भाई? हमारा अग्नाशय है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको नोट करनी है। आगे बढ़ते हैं। भारत की संसद द्वारा जो राइट टू एजुकेशन है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम है, कब लागू किया गया था? जो भारत की पार्लियामेंट है इसको, इसने जो है राइट टू एजुकेशन, शिक्षा का अधिकार 4 अगस्त 2009 को, कब किया? 4 अगस्त 2009 को राइट टू एजुकेशन एक्ट। ये कानून भारत के संविधान में हम बात करें, देखिए बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार है, जो संसद ने एक राइट टू एजुकेशन एक्ट बनाया 4 अगस्त 2009 को, इसको लागू किया, ठीक है, मतलब पास कर दिया इसको। ये कानून भारतीय संविधान का आर्टिकल 21 ए के तहत भारत में 6 से 14 के बीच जो ए, एज है 6 से 14, उसके बीच के बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा अनिवार्य के महत्व के तौर तरीकों का वर्णन है। 1 अप्रैल 2010 से अधिनियम लागू होने पर भारत शिक्षा को हर बच्चे का मौलिक अधिकार बनाने के लिए 135 देशों में से एक बन गया है। मतलब जो राइट टू एजुकेशन है वो उस किस में आ गया, ये मौलिक अधिकार में आ गया, ठीक है। तो यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 है, संवैधानिक उपचारों के अधिकार का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? संवैधानिक उपचारों के अधिकार का जो प्रावधान है वो है आर्टिकल 32 में। किसमें है? अनुच्छेद 32 में। याद रखना है, संवैधानिक विचारों का अधिकार किसमें है? अनुच्छेद 32 में है, ठीक है।
संवैधानिक उपचारों का अधिकार भारत में वह अधिकार जो कहता है यदि कोई व्यक्ति अपने मौलिक अधिकारों की रक्षा करना चाहता है तो वह सर्वोच्च न्यायालय में जा सकता है। मतलब उन उसको लगता है कि उसके जो मौलिक अधिकार हैं वो वायलेशन हो रही है तो वो सुप्रीम कोर्ट में जा सकता है। यह अधिकार सुप्रीम कोर्ट के आर्टिकल 32 और हाई कोर्ट के लिए आर्टिकल 226 के अंतर्गत आता है। इसे संवैधानिक उपचारों के अधिकार के रूप में जाना जाता है। जो भारत के हम बात करें, जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, भारत के कानून मंत्री थे, और संविधान निर्माता की हम बात करें तो उन्होंने क्या बताया है, उन्होंने जो संवैधानिक उपचारों उपचारों का जो अधिकार है इसे संविधान की क्या कहा है, संविधान की आत्मा कहा है। ठीक है, आत्मा या हार्ट बोल सकते हो आप। ठीक है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार को क्या कहा है, संविधान की आत्मा, या आर्टिकल 32 को क्या कहा है, संविधान की आत्मा कहा है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने। तो ये पॉइंट आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 1946 के कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था। देखिए 1946 में भारत में क्या आया, कैबिनेट मिशन आया। तो इसका जो नेतृत्व, मतलब इसके जो अध्यक्ष थे कैबिनेट मिशन के, वो कौन थे, सर पैथिक लॉरेंस थे। आप सबको ज्ञात होगा कि ये तीन सदस्यीय क्या था, तीन सदस्यों का जो है ये कैबिनेट मिशन आया था, जिसमें दो सदस्य थे और ये सर पैथिक लॉरेंस क्या थे उस टाइम, अध्यक्ष थे। ठीक है, अब देखिए 1946 में जो कैबिनेट मिशन ब्रिटिश सरकार से भारतीय भारतीय नेतृत्व को शक्तियों का हस्तांतरण, ट्रांसफर करना और विचार विमर्श करने के उद्देश्य से भारत में आया था। मिशन का जो उद्देश्य भारत की एकता को बनाए रखना और उसकी स्वतंत्रता प्रदान करना था। मतलब एक तो भारत को जो क्या है स्वतंत्रता देना और एक एकता, मतलब इनका बंटवारा ना हो। ठीक है, जैसे पाकिस्तान बना, लेकिन ये कैबिनेट मिशन ऐसा नहीं चाहते थे। ग्रेट ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे उस टाइम जो क्लेमेंट एटली, उन्होंने पहल की कैबिनेट मिशन को तैयार किया था। तो आप सबको बता दूं, अध्यक्ष मैंने बता दिया कौन थे उस टाइम, सर पैथिक लॉरेंस थे। 1946 में भारत में आया। एक और कौन था, अलेक्जेंडर था। ठीक है, अलेक्जेंडर और एक स्टेफोर्ड क्रिप्स, स्टेफोर्ड क्रिप्स और एक हो गया आपका ये सर पैथिक लॉरेंस। तो ये तीन सदस्य थे, आपको याद रखना है, ये तीन सदस्यीय कैबिनेट मिशन था और इसके अध्यक्ष थे सर पैथिक लॉरेंस। क्लियर है, 1946 में ये कैबिनेट मिशन भारत में आया था। क्लियर है, तो ये थे मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारा जो ये सीरीज़ है इसका ये सेट नंबर या पार्ट नंबर वन था। वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा, तो इस वीडियो को जितना उसके अपने दोस्तों को साथ शेयर करें। कमेंट सेक्शन में बताएं कि ये सीरीज़ आपको कैसी लगी, इसको हम कंटिन्यू रखेंगे। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे दी जाएगी। तो thank you, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।